हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। तो आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं आपके प्रैक्टिस सेट 9 को, जिसमें हम देखेंगे आज के कुछ ऐसे सवाल जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल होगा और आपके कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में ये सवाल जो है पूछे जा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल से। हमारा पहला सवाल है कि ये जो हड़प्पा के एक बंदरगाह का नाम लिखिए, ठीक है। हड़प्पा का जो एक बंदरगाह है उसका नाम लिखिए। वो हड़प्पा का जो बंदरगाह है वह कौन सा है? लोथल, नागपट्टनम या फिर महास्थानगढ़ या सिकंदरिया, ठीक है। तो हड़प्पा के एक बंदरगाह का नाम जो है आपका क्या हो गया? लोथल। क्या हो गया? लोथल जो है आपका एक हड़प्पा का बंदरगाह है। तो ऑप्शन ए क्या हो गया आपका, इसका राइट आंसर हो गया। अगर इसी हड़प्पा संस्कृति में एक आता है मोहनजोदारो, ठीक है, तो उसमें आपसे पूछा जाता है कि बड़े स्नानागार और बड़े अन्नागार जो है कहाँ मिले थे? तो मोहनजोदारो में जो है बड़े स्नानागार और बड़े अन्नागार मिले थे। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए अब देखते हैं कि यह शहर लोथल जो है आपकी, यह शहर जो है आपकी कहाँ पे है? तो साबरमती नदी और उसकी सहायक नदी भोगवान के बीच जो है सौराष्ट्र क्षेत्र में स्थित है। यह 2400 ईसा पूर्व से 1600 ईसा पूर्व के, कब से कब तक? 2400 ईसा पूर्व से 1600 ईसा पूर्व के बीच हड़प्पा संस्कृति का प्रमाण प्रदान करता है, ठीक है। लोथल सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र बंदरगाह है। किसका? तो सिंधु घाटी सभ्यता का, सिंधु घाटी सभ्यता का। नागपट्टिनम, यह भारत के तमिलनाडु राज्य के नागपट्टिनम जिले में एक शहर है। महास्थानगढ़ बांग्लादेश में अब एक तक खोजा गया सबसे पुराना शहरी पुरातात्विक स्थल है। बोगरा जिला के शिवगंज में इस प्राचीन नगर के अवशेष मिले हैं। इस शहर को पुण्ड्रवर्धनपुर भी कहा जाता था और यह पुंड्रवर्धन के राज्य में था। सिकंदरिया, यह मिस्र का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। यह देश का सबसे बड़ा समुद्री बंदरगाह है, जहां मिस्र का लगभग 80% आयात निर्यात का काम होता है, ठीक है। अलेक्जेंड्रिया एक महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल भी है। अब देखते हैं अगले सवाल को। तो अगला सवाल है आपका, कि थाई पूषम महोत्सव निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में जो है यह मनाया जाता है? ठीक है, केरल, असम, तमिलनाडु या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो ये जो आपका थाई पूषम महोत्सव है यह तमिलनाडु में मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। और अगर हम बात करें तो आपकी तमिलनाडु में जो है आप सुनते होंगे क्या, तो आपके वहां के जो भगवान होते हैं मुरुगन, क्या कहते हैं? अगर आप बोलते हैं तो आइयो मुरुगन, ऐसे करके सब लोग बात करते हैं। तो वो भगवान है कौन? तो शिव, भगवान शिव और पार्वती के पुत्र कार्तिकेय, कार्तिकेय को ही मुरुगन के नाम से वहां लोग जानते हैं और पूजते भी हैं। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है आपका कि निम्नलिखित में दक्षिण भारत के किस किले को मुगलों ने आठ वर्षों तक घेरे रखा था? आठ वर्षों तक घेरे रखा था, कौन सा ऐसा किला है? कोंडना, तोरण, शिवनेरी या फिर जिंजी। तो जिंजी किला का जो है आठ वर्षों तक घेरे रखा था किसने? मुगलों ने। जिंजी किला या गिंगी किला या सेंजी किला भारत के तमिलनाडु राज्य में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु राज्य में जो है आपका जिंजी किला भी बोल सकते हैं, गिंगी किला भी बोल सकते हैं या सेंजी किला भी बोल सकते हैं। यह विजयनगर साम्राज्य के हिंदू शासकों द्वारा निर्मित लगभग आगमय किला था। ठीक है, सोलह सौ नवासी में यह संभाजी के छोटे भाई राजा राम का मुख्य किला था। राजा राम के नेतृत्व में मराठा साम्राज्य के सैनिकों ने कर्नाटक में लगभग तीन सौ मुगल सवारों को फंसाया और मार डाला था। जिंजी की घेराबंदी तब शुरू हुई जब मुगल सम्राट और औरंगजेब ने जुल्फिकार अली खान को कर्नाटक के नवाब के रूप में नामित किया और उन्हें जिंजी किले को जब्त करने के लिए भेजा था। ठीक है, अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रेशेदार फसल का उदाहरण है? रेशेदार फसल का जो उदाहरण है वह कौन सा है? आम, हेम्प, रबर या फिर कॉफी। अगर हम रेशेदार फल की बात कर लें तो रेशेदार फल यानी फाइबर क्रॉप, ठीक है, तो आपका हेम्प हो गया। हेम्प मतलब आप देख सकते हैं क्या है यहाँ पे, भांग। तो अभी सावन का महीना चल रहा है जिसमें बोला जाता है कि भगवान शिव का जो है प्रसाद जो है क्या होता है आपका, भांग। क्या होता है? भांग। ठीक है, तो भांग का एक और नाम है आपका क्या, हेम्प। नेक्स्ट देखते हैं कि महाराजा महाराजाधिराज की उपाधि अपनाने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त या फिर श्रीगुप्त। ठीक है, तो कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम। ऑप्शन ए आपका इसका राइट आंसर हो गया। चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त वंश के पहले शासक थे जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। चंद्रगुप्त प्रथम जो है गुप्त राजा घटोत्कच के पुत्र थे। किसके पुत्र थे? घटोत्कच के पुत्र थे, घटोत्कच। और राजवंश के संस्थापक गुप्त के पोते थे। दोनों को इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख में महाराजा कहा गया है। वे उनके अगले उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त के पिता भी थे। समुद्र चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया था। लिच्छवी एक प्राचीन कबीले का नाम है जिसका मुख्यालय गौतम बुद्ध के समय में वर्तमान बिहार के वैशाली में था। कहाँ था लिच्छवी? वर्तमान बिहार के वैशाली में था। गुप्त वंश देखते हैं तो गुप्त वंश के संस्थापक श्री गुप्त थे, घटोत्कच उनके उत्तराधिकारी थे। इनके दोनों महाराज, इन दोनों को महाराज कहा गया था। और घटोत्कच के पुत्र आपके कौन हो गए? तो चंद्रगुप्त प्रथम। अगले शासक चंद्रगुप्त प्रथम थे और वह महाराजाधिराज कहलाने वाले पहले थे। लगभग 330 ईस्वी से समुद्रगुप्त, जिन्होंने लगभग 50 वर्षों तक शासन किया, चंद्रगुप्त प्रथम के उत्तराधिकारी बने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि विपक्ष के नेता अध्यक्षता वाली संसदीय अस्थायी समिति डैश है और इस समिति के कुल सदस्य डैश है। ठीक है, प्राकलन प्राकलन समिति तीस तीस, लोक लेखा समिति बाईस, प्राकलन समिति बाईस, लोक लेखा समिति तीस। ठीक है, तो आपका इसका जो राइट आंसर वो हो गया, क्या हो गया? लोक लेखा समिति और सदस्य कितने हैं? बाईस, यानी ऑप्शन बी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में नीली क्रांति। ठीक है, नीली क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? वर्गीज कुरियन को, सेम पित्रोदा को, हीरालाल चौधरी को या फिर सुश्री स्वामीनाथन को। तो किसे कहा जाता है? हीरालाल चौधरी को जो है नीली क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है, यानी ऑप्शन सी आपका इसका राइट आंसर हो गया। अगर हम बात करें क्रांति संबंधित है और क्रांति के जनक, तो श्वेत है दुग्ध उत्पादन वर्गीस कुरियन, नीली मछली पालन हीरालाल चौधरी और अरुण कृष्णन, हरित क्रांति खाद्यान्न एम एस स्वामीनाथन, रजत अंडा उत्पादन यानी इंदिरा गांधी।
नेक्स्ट है आपका अठारह से 42 और अठारह से अंठावन की अवधि के दौरान चीन और इंग्लैंड के बीच हुए युद्धों को डैश युद्ध के नाम रूप में जाना जाता है। ठीक है, विश्व युद्ध, एशिया यूरोप युद्ध, औद्योगिक युद्ध या फिर हफीम युद्ध। तो कौन सा युद्ध हो गया आपका ये? हफीम युद्ध। कौन सा युद्ध हो गया? हफीम युद्ध, यानी ऑप्शन डी आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? द्वितीय विश्व युद्ध जो था आपका वह कब समाप्त हुआ था? 30 अप्रैल 1945 को, 7 मई 1945 को, 9 अगस्त 1945 को, 14 अगस्त 1945 को। तो द्वितीय विश्व युद्ध जो है आपका 7 अगस्त मई 1945 को यह युद्ध समाप्त हुआ था और उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक यह युद्ध चला था। ठीक है, कब से कब तक? उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक। 30 से अधिक देश, 100 मिलियन टन लगभग लोग इसमें शामिल थे। कितने? 30 से कितने देश थे शामिल आपके? 30 से अधिक देश और शामिल थे आपके 100 मिलियन से भी ज्यादा लोग इसमें शामिल थे। जिसमें अगर हम मृत्यु की बात करें तो 70 से 85 मिलियन लोग जो है वह मर गए थे। 70 से 85 मिलियन लोग जो है इस युद्ध में मारे गए थे, मारे गए थे। ठीक है, अब आते हैं हिटलर। तो हिटलर जो है आपकी 30 मई 1945 को, कब? 30 मई 1945 को, 30 मई 1945 को अपने बंकर में क्या कर लिया था? तो आत्म हत्या कर लिया था। क्यों? क्योंकि वो जो है द्वितीय विश्व युद्ध हार गया था। ठीक है, अगला देखते हैं, पहली बार किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम भारतीयों का लोकप्रिय गीत बन गया? ठीक है, खिलाफत आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन। तो स्वदेशी आंदोलन, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो गया। स्वदेशी आंदोलन के दौरान पहली बार वंदे मातरम लोगों को लोकप्रिय गीत बन गया। भारत के वाइसराय लॉर्ड कर्जन द्वारा 1905 में बंगाल के विभाजन के साथ स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ और 1911 तक जारी रहा था। इसका सबसे ज्यादा प्रभाव बंगाल में था। भारत में इसे वंदे मातरम आंदोलन के रूप से भी जाना जाता है। ठीक है, अगला देखते हैं। इसी में आपका क्या था? विदेशी सामानों का बहिष्कार को सबसे ज्यादा बढ़ावा दिया गया था। नेक्स्ट है कि 20 फरवरी 1947 को किसने घोषणा की जून 1948 तक सत्ता भारतीयों को हस्तांतरित कर दी जाएगी? ठीक है, तो किसने की थी?
जवाहरलाल नेहरू ने, लॉर्ड वेवेल ने, लॉर्ड माउंटबेटन ने या फिर क्लेमेंट इटली ने। तो किसने की थी? क्लीमेंट इटली ने की थी, यानी ऑप्शन डी जो है आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक कृषि भूमि की उर्वरता की हानि के लिए जिम्मेदार नहीं है? मिट्टी की उच्च कटियन विनिमय क्षमता, मिट्टी का क्षारीकरण, मिट्टी का लवणीकरण या फिर जल भराव। तो आपका जो इसका राइट आंसर हो गया वह क्या हो गया? तो मिट्टी का उच्च कटियन विनिमय क्षमता, यानी ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि भारत में शंकुधारी वृक्ष डैश में पाए जाते हैं। शंकुधारी वृक्ष जो है वह डैश में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन, पर्वतीय वन या फिर मैंग्रोव वन। तो पर्वतीय वन में पाए जाते हैं। ऑप्शन सी आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस राज्य को हरित क्रांति के लिए भारत में आरंभ स्थल के रूप में चुना गया था? हरित क्रांति के लिए पंजाब, बिहार, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। पंजाब को चुना गया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस प्रकृति की थी? आर नागरिक, नगरीय, नगरीय, नगरीय ग्रामीण या फिर ग्रामीण। तो क्या थी? नगरीय। सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे ज्यादा नगर थे। ऑप्शन बी आपका इसका राइट आंसर हो गया। कोल्ड ब्लडेड लव नामक उपन्यास के लेखक कौन थे? गिरीश दत्त शुक्ल, मुल्क राज आनंद, आर के नारायण, झुम्पा लाहिरी। तो गिरीश दत्त शुक्ल, ऑप्शन ए आपका इसका राइट आंसर हो गया। क्या एक चुनाव को लोकतांत्रिक बनाता है? जाति और वर्ग आधारित मतदान, एक वोट एक मूल्य, मनमाने ढंग से चुनाव, जबरन प्रचार। एक वोट एक मूल्य जो है एक चुनाव को लोकतांत्रिक बनाता है। ऑप्शन बी आपका इसका राइट आंसर हो गया। भारत में गरीबी के स्तर किसके आधार पर स्थापित किया जाता है? ठीक है, विभिन्न राज्यों में प्रति पूंजी आय, घरेलू औसत आय, घरेलू उपभोक्ता व्यय, देश में मलिन बस्तियों की आबादी। तो घरेलू उपभोक्ता व्यय के ऑप्शन सी आपका इसका राइट आंसर हो गया। किसने कोलकाता में निर्मल हृदय की स्थापना की थी? सत्यजीत रे ने, मदर टेरेसा ने, मां आनंदमयी ने, श्री और बिंदु ने। ठीक है, तो किसने की थी? मदर टेरेसा ने। किसने की थी? मदर टेरेसा ने की थी। तो ऑप्शन बी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। मदर टेरेसा उन्नीस सौ उनासी का नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला थी। कब मिला था इन्हें शांति पुरस्कार? उन्नीस सौ उनासी में। मदर टेरेसा का, टेरेसा का जो जन्म है मैसेडोनिया में अल्बानियाई मूल के माता पिता के यहाँ हुआ था। मदर टेरेसा उन्नीस सौ उनतीस में भारत आई थी। सन्यासिनी मठ में प्रवेश करने के बाद उन्हें एक शिक्षिका बनने के लिए कोलकाता में भेजा गया था। भारत आने के बाद उसने गरीबों की सेवा करने का फैसला किया क्योंकि वह अपने बीच, उनके बीच रहती थी। धर्म परायण महिला को उन्नीस सौ बासठ में पद्मश्री और 1980 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। उन्होंने 5 सितंबर उन्नीस सौ संतानवे को अंतिम सांस ली। एक शिक्षिका थी और टीचर्स डे के दिन ही इन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। कब? तो 5 सितंबर उन्नीस सौ संतानवे को। नेक्स्ट देखते हैं, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 1916, 1917, 1918 या फिर 1921? तो कब हुई थी? 1916। कब? ऑप्शन ए जो है आपका इसका राइट आंसर है 1916 में 3 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किनका उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है किया गया था? ठीक है, संसद के सदस्यों द्वारा, राज्यसभा के सदस्यों द्वारा, संसद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा या फिर संसद और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? तो सांसद के सदस्यों द्वारा, यानी ऑप्शन ए जो है आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में पहली बार महिलाओं को मताधिकार कब प्राप्त हुआ था? मताधिकार जो है कब प्राप्त हुआ था? 1920 में, 1926 में, 1933 में या फिर 1936 में? 1926 में जो है पहली बार महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हुआ था। ऑप्शन बी क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई? पहला, दूसरा, सातवां या फिर नौवां? तो पहला संविधान संशोधन द्वारा जो है भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व है, ठीक है, उच्चतम न्यायालय पर, उच्चतम न्यायालय पर, भारत के मुख्य न्यायाधीश पर, तो किस पे है? उच्चतम न्यायालय पर, ठीक है। तो उच्च न्यायालय या फिर उच्चतम न्यायालय दोनों सेम ही है, तो आपका वही होगा, उच्च न्यायालय या फिर उच्चतम न्यायालय पर जो है मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व है, ठीक है। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।